Hi all, welcome back to literature notes. आज का नोट्स है love for love as a comedy of manner. इससे पहले मैं एक तीन क्वेश्चन दिखाना चाहूँगा love for love में। कि फर्स्ट क्वेश्चन है love for love as a comedy of manner, ठीक है। सेकेंड है theme of love for love, और थर्ड है satire on eighteenth century aristocratic society. ये तीनों का मास्टर आंसर मैंने प्रोवाइड किया है। सो, अगर ये आए तो ये वाला ही आंसर लिखना है, ये आए तो ये वाला, और ये आए तो यही वाला आंसर लिखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Love for love as a comedy of manner, ठीक है। Love for love किसने लिखा है, ठीक है, तो विलियम congreve लिखे हैं। तो इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल आ, उनके बारे में बताना है, थोड़ा सा एकदम, ठीक है। अबाउट द ऑथर, ठीक, William Congreve was an English English playwright and poet of the restoration period. अब ये जो विलियम congreve जो थे वो English प्लेराइट थे और पोएट थे रेस्टोरेशन पीरियड के, ठीक है। बताएंगे रेस्टोरेशन होता क्या है, ठीक है। He is well known as master of comedy of manner. ये जो है मास्टर थे comedy of manners में, ठीक है। ये जो थे मास्टर थे एकदम comedy of manner में। He achieved fame in 1693 when he wrote his first play The Old Bachelor. इन्होंने अपना जो फेम है आ, उन्होंने प्राप्त किए थे, आ, अपना जो नाम जो है कमाए थे वो 1693 में, जब उन्होंने फर्स्ट प्ले लिखे थे। उनका नाम, जो प्ले का नाम था the old bachelor, ठीक है। He wrote some of the most popular English plays of the Restoration period. By the age of eight, uh, thirty, thirty, he had written four comedies. उन्होंने बहुत ही मोस्ट पॉपुलर प्लेज लिखे हैं रेस्टोरेशन पीरियड के ड्यूरिंग। जो थर्टी, थर्टी एज की उम्र में उन्होंने चार जो है कॉमेडीज लिख डाले। क्या क्या था देख लेते हैं। The old bachelor, ये जो फर्स्ट था एकदम इसका play, the double dealer, love for love and the ways of the world, ये था चार। With these he had written one tragedy named the Mourning Bride. अब ये सब के अलावा उन्होंने एक जो है ट्रेजेडी, दुखद भरी घटनाएं वाली जो थी, आ, उन्होंने आ, लिखा है, एक ट्रेजेडी लिखे हैं जो कि नाम था the morning bride, ठीक है।
अब लिखना है the famous dramatist of the restoration period are. अब जो रेस्टोरेशन पीरियड के कितने जो पोएट थे उनके नाम लिखने हैं, ठीक है, ज़्यादा लिखना नहीं है, बस तीन चार दे देना है। जॉर्ज एथरेज, ठीक है, नाउ नेक्स्ट क्या है, जॉर्ज एथरेज है और विलियम विचरले और विलियम congreve, ठीक है, यहाँ लिख देना इस तरह। आप लिखना है background of comedy of manners, ये होते क्या हैं, comedy of manners होते क्या है, ठीक है। Comedy of manners is also called restoration comedy, ठीक है। कॉमेडी ऑफ जो मैनर्स जो होते हैं वो कहलाते हैं रेस्टोरेशन कॉमेडी भी कहलाते हैं, ठीक है। Period from 1660 1770 is known as the restoration period. ये जो, ये जो टाइम पीरियड है इसी पीरियड को कहा जाता है रेस्टोरेशन पीरियड कहा जाता है, ठीक है। What is restoration, यहाँ क्वेश्चन मार्क देना, यहाँ दिख नहीं रहा होगा, ठीक है। क्वेश्चन मार्क देने के बाद लिखना है King Charles second had to run away to French to save his life. The Puritans were orthodox and he did not like Charles II because of his lavish lifestyle. The Puritans wanted to kill Charles II. The Puritans said, it is a sin to read play, to act play. कहने का मतलब है कि जो चार्ल्स जो सेकेंड थे, जो इंग्लैंड में जो डोमिनेट कर रहे थे, जो शासन कर रहे थे, उन्हें भागना पड़ा फ्रेंच। अब क्यों भागना पड़ा वो देखेंगे। लाइफ को ब-, आ, उन्होंने अपने लाइफ को बचाने के लिए, अपने जीवन को बचाने के लिए उन्हें भागना पड़ा। The Puritans were orthodox and he did not like Charles two. अब जो, आ, जो प्यूरिटेंस थे वो कट्टरपंथी थे, ठीक है, उन्हें पसंद नहीं था चार्ल्स टू। चार्ल्स टू क्यों नहीं पसंद था? क्योंकि ये जो थे, आ, ये बहुत ही लेविश स्टाइल जीते थे, अयासी वाला जीवन जीते थे, अश्लीलताएं वाली जो कामें करते थे, ये जो है, आ, प्रोस्टिट्यूशन को सपोर्ट करते थे, ठीक है, शराब, शराब की दुकानों को खोलने के लिए प्रेरित करते थे, जो कि, आ, प्यूरिटन्स जो थे वो नहीं चाहते थे कि ये सब हो। इंटरटेनमेंट ये चाहते, ये नहीं चाहते थे कि इंटरटेनमेंट हो और शराब की दुकानें खुले और प्रोस्टिट्यूशंस जो, जो है वो चले, ठीक है, ये सब चाहते थे कि ये सब बंद हो। लेकिन जो चार्ल्स टू था ये सपोर्ट कर रहा था, प्रमोट कर रहा था कि ये सब खुले और इंटरटेनमेंट हो, शराब की दुकानें खुले और प्रोस्टिट्यूशंस की जो, आ, धंधे हैं वो जारी रहे, ठीक है। तो इसी वजह से जो है प्यूरिटन्स जो थे इंग्लैंड के वो पसंद नहीं करते थे चार्ल्स टू को, ठीक है। ये जो थे, आ, टोटली जो थे ये प्यूरिटन्स जो थे इससे बहुत दूर रहते थे, अश्लीलता से बहुत दूर रहते थे, मस्ती से बहुत दूर रहते थे, लाइफ स्टाइल जीना नहीं पसंद करते थे, ठीक है।
वो द प्यूरिटन सेट कहते हैं कि it is a sin to read play to act play. ये ये जो है पाप है, पढ़ना प्ले प्ले को पढ़ना और प्ले को एक्ट करना पाप है, ठीक है। Now next, in 1660 Charles two was called back to England. अब क्या हुआ कि जब इन 1660 में चार्ल्स को बुलाया गया, the people thought that कि the people thought that he was bitter better than the dry Puritans, ठीक है। Charles coming back to England and sitting on the throne once again is called the restoration period. अब जो है कि प्यूरिटन्स जो थे पहले के, उन्होंने सोचा कि अब रेस्ट, अब, अब, अब चार्ल्स टू को अब बुलाना चाहिए, तो उन्होंने इंग्लैंड बुलाया, ठीक है। अब चार्ल्स टू जो थे वो अब आ, गद्दी पर बैठे, इंग्लैंड की गद्दी पर बैठे, और इसी प्रोसेस को कहा जाता है रेस्टोरेशन पीरियड। That means कि अब जो जो पहले वो प्रमोट करते थे जो चीज़ों को, वो अब फिर से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। Now next, Charles two love drama, the Puritans had banned drama, Charles second reopen the theatres. अब जो चार्ल्स जो ड्रामा, चार्ल्स जो थे वो बहुत पसंद करते थे ड्रामा को, ठीक है। ड्रामा को जो कि जो जो मेन और वुमेन जो होती हैं, जो परफॉर्म करते हैं स्टेज में, ठीक है, तो उसी को कहा जाता है ड्रामा। तो ये जो प्यूरिटन्स थे वो नहीं चाहते थे कि इंटरटेनमेंट हो थोड़ा से, तो ये सब जो है ना बंद कर दिए थे, ड्रामा को ये बंद कर दिए थे, ठीक है। Charles to reopen the theatre. अब जो है चार्ल्स जो आ, जो थे वो थिएटर को ओपन कर दिए कि अब सब कुछ जो है अब रीओपन हो और सब कुछ खुले। Three great writers that has written the comedy of manners is George Eliot, George Etherege, William Wycherley और विलियम congreve. जो तीन जो महान राइटर जो थे जो comedy of manner को लिखे थे वो कौन कौन से थे? जॉर्ज एथरेज, विलियम विचरले और विलियम congreve, ठीक है। Now next, feature and theme of comedy of manner. ये comedy of manner होते क्या है, ठीक है, ये ये है क्या ये comedy of manners? तो देखना, देखो कॉमेडी ऑफ जो मैनर है वो एक तरह का ड्रामा होता था, ठीक है, जो परफॉर्म किया जाता था स्टेज में। ये ड्रामा डेवलप हुआ था रेस्टोरेशन एज में ही हो गया था ये, ठीक है। इसमें क्या होता था कि जो comedy of manner के में डायलॉग जो है, डायलॉग के ज़रिए लोगों को मतलब हंसाने की कोशिश की जाती थी, लोगों को हंसाने की कोशिश की जाती थी, ठीक है।
और अमीर लोगों को जो उनके बिहेवियर जो थे, अमीर लोगों का जो मैनर्स होता था, किस तरह से रहना है, वो किस तरह से अपने लाइफ को जीते हैं, लेविश लाइफ लाइफ को जीते हैं, ठीक है। और वो प्रमोट करते हैं इस extra affair affair marital affair को प्रमोट करते हैं, ठीक है। तो उनका मजाक बनाया जाता था इसके ज़रिए, comedy of man के ज़रिए, जो इन्होंने लिखा था comedy of manner. ये जो तीन बंदे जो लिखे थे, तो इन्हीं के ज़रिए जो है comedy of manner में एरिस्टोक्रेट के मतलब बड़े बड़े जो लोग थे, अमीर रईस ख़ानदान के जो लोग थे, आ, आ, उन्हें मजाक मजाक बनाया जाता था, उसे सोसाइटी में डाउन और डाउन किया जाता था एरिस्टोक्रेट को, क्योंकि उनका जो लाइफ स्टाइल था ना बहुत दिखावटी था एकदम, ठीक है। वो दूसरे को दिखाने में अपने अपने को दूसरे को दिखाने में अपने अपने को बहुत शान समझते थे वो, ठीक है। अयासी अयासी करते थे, ठीक है। वो ए, वो लड़की को पटाते थे, लड़की को पटाना वो समझते थे कूल है, ठीक है। और सेक्स करना लड़की को, लड़की के साथ, और आ, वो कूल समझते थे कि ये सब जो है आ, कूल है ये सब, ठीक है। Gentleman and ladies were living the best and luxurious life. People were very fashionable and wore fancy expensive clothes. अब जो फीचर्स और थीम क्या था इसका, जो था comedy of manner में जो थीम और फीचर्स क्या था, ये देखना कि जो जेंटलमैन मतलब कि जो आदमी, जो औरतें जो थी इंग्लैंड में, वो एक लग्जरियस लाइफ, अयासी वाला जीवन जिया करती थी, ठीक है। जो लोग थे वो फैशनेबल पर फैशनेबल पर बहुत ध्यान देते थे, अपने कपड़े पर किस तरह से पहनना है, किस तरह से चलना है, और वो फैंसी फैंसी क्लोथ को वो प्रमोट करते थे, फैंसी बहुत महंगे महंगे कपड़े पहनते थे दूसरे को दिखाने के लिए, ठीक है। अब writers gave more focus on wits and dialogues. अब जो राइटर्स जो थे, ये जो राइटर्स जो थे, ये जो राइटर्स जो थे, उन्होंने ज़्यादा फोकस किया विट और डायलॉग्स में। डायलॉग्स और विट होता क्या है कि जिसमें आप आ, हाँ, जैसे फ़नी फ़नी वाली जो लैंग्वेज बातें होती है, जो क्लेवर वे में आ, कही जाती है, जिसको आप सुनकर आपको हंसी लगता है, उसी को वीट और डायलॉग्स कहा जाता है, ठीक है। जैसे कपिल कपिल शर्मा में जो होते हैं, जो कपिल जो कप्पू होते हैं, वो अपनी बातों से, अपने चालाकी भरी बातों से जब वो प्रेजेंट करते हैं अपनी बातों को, तो उससे क्या होता है कि लोग जो है आ, सुनकर वह उन्हें हंसी आ जाती है, तो इसी को कहा जाता है वीट एंड डायलॉग्स कहा जाता है, ठीक है। स्टूपिड कैरेक्टर्स, तो ये सब जो ये जो सब थे, ये सब comedy of manners में थे, ठीक है। ये सब जो थे, ये सब जो comedy of manners में थे।
क्या क्या थे? A stupid character, jealous husband, illicit love affair, conspiring, conspiring wife, disloyalty of love and marriage, ठीक है। अब जो इसमें क्या होता था comedy of manner में कि स्टूपिड कैरेक्टर होते थे, ठीक है, और जेलस हस्बैंड जो होते थे, जो पति होता था वो जलता था अपने वाइफ से जलता था कि कहीं उसकी वाइफ जो है वो किसी और से तो बात नहीं कर रही है, तो इसे वो जलते थे। इलिसिट लव अफेयर, जिसमें क्या होता कि, अ, अवैध नाजायज संबंध होता था, ठीक है, कि हस्बैंड जो है वो दूसरे औरत के साथ संबंध बना रहा है और उसके पति होने पत्नी होने के बावजूद भी, ठीक है। कॉन्स्पायरिंग वाइफ, अब जो कौन जो और जो उसकी पत्नियाँ होती थी वो षड्यंत्र करती थी, साजिश करती थी अपने, अ, हस्बैंड के प्रति, ठीक है। Disloyalty of love and marriage, ये जो लव और मैरिज में ना धोखाधड़ी होता था इसमें। अ, dialogue were indecent in comedy of manners, और जो डायलॉग होते जो, जो बातें कही जाती थी वो बहुत ही अश्लीलता वाली बातें होती थी, ठीक है, अ, बहुत ही गंदी होती थी, न्यूडिटी होता था बहुत ज़्यादा, न्यूडिटी वाली वाली बातें, अ, होती थी उसमें। तो all things are found in love, love for love, ये जो सारी चीज़ें थी जब, अ, love for love में ही, अ, कहीं ना कहीं पाई जाती है, ठीक है। Love, the play love for love contains the feature of a comedy of manners, ठीक है। अब love for love में क्या होता है कि जो comedy of manners के जो फीचर्स है तो कहीं ना कहीं इसमें भी है, love for love में भी है। देखते हैं, it shows the lavish lifestyle and involvement of character in debt. अब क्या होता है कि ये लेविश स्टाइल मतलब रईसी वाला एकदम ज़िंदगी, आ, दिखाई जाती है और जो कैरेक्टर होते हैं वो कर्ज में डूब जाते हैं। जैसे कि वैलेंटाइन, देखिए Valentine, Valentine is a such a character whose father is rich, ठीक है। उस वैलेंटाइन जो है वो, आ, बहुत ही, आ, अमीर घर का है, ठीक है। जो कि उसके जो पापा हैं, आ, उसके जो पापा हैं वो बहुत ही अमीर है, ठीक है। फिर भी जो है he is a huge डेप्ट, लेकिन वो फिर भी वो कर्ज में डूब जाता है क्योंकि वो, अ, गैम्बलिंग करता है, ठीक है। वो लड़की को, अ, लड़की के साथ अवैध संबंध बनाता है। तो इसमें इसमें क्या होता है कि बहुत सारा पैसा खर्च हो जाता है, लड़की के साथ, अ, कोर्ट करता है, ठीक है, बहुत ही मस्ती करता है, अय्याशी करता है। तो इसमें क्या होता है ना, बहुत सारा जो है पैसा खर्च हो जाता है, लड़की के पीछे वो, आ, बहुत पैसा उड़ाता है। तो ये जो है ना बहुत अय्याशी वाला जीवन जीता है। तो इससे क्या होता है कि सर उसके जो सारे पैसे हो जाते हैं खर्च होते थे, खर्च हो जाते हैं और ये क्या करता है दूसरे लोगों से, आ, उधार लेता है। तो उधार लेते लेते क्या होता है वो कर्ज में डूब जाता है, ठीक है। So, so he spends all his money and he is soon in debt. अब वो सारा पैसा जो है खर्च कर देता है और वो कर्ज, कर्ज में डूब जाता है। He tells his servant Jeremy and Scandal about his debt. अब जो है जो वैलेंटाइन है वो अपने, अपने सर्वेंट को, अपने दोस्त को जो है अपने हस-, आ, अपने जो सर्वेंट को, जैसे कि क्या नाम था, जेरमी, जेरमी और स्कैंडल को अपने कर्ज के बारे में बताता है, ठीक है। And tries to continue convince his father sir sir Sampson to give the property to him so that he can clear all his debt. अब जो ये जो है वैलेंटाइन जो है जेरमी और स्कैंडल जो इसका सर्वेंट है, उसको कहता है कि जाओ मेरे पापा को जो है कन्विंस करो और मेरे पापा को मनाओ कि वो मुझे प्रॉपर्टी दे ताकि मैं उसे बेच कर जो है हम अपने सारे कर्ज को मिटा सकें, ठीक है। Valentine's behaviour clearly shows the lavish life style of upper class society, ठीक है। अब जो है वैलेंटाइंस जो है ना उसका जो बिहेवियर जो है वो दिखाता है कि वो बहुत ही अयासी वाला जीवन जीता है और अपर क्लास सोसाइटी को दिखाता है कि वो रईस खानदान से बिलोंग करता है कि who were involve into worldly desire and pleasure, जो कि वो एकदम अयासी वाला ज़िंदगी में डूबा रहता है, एकदम प्लेजर और desire, worldly worldly desire and play pleasure में वो डूबे रहता है एकदम, ठीक है। Now next है, इसमें लिखना है फोर्थ में कि लव एंड मैरिज, ठीक है। Love the people of restorations period was more focused on money, pleasure and sex. अब जो रेस्टोरेशन पीरियड के जो लोग थे वो केवल फोकस करते थे मनी, प्लेजर और सेक्स पर, ये ध्यान देते थे। सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा ज़्यादा ये फोकस करते थे मनी, प्लेजर और सेक्स पर, ठीक है। Love and marriage were judged judged in terms of money. अब जो प्यार होता था, ठीक है, जो शादी होती थी ये वो वो पैसे पर आका जाता था, ठीक है। For example in love for love, love for love में क्या होता था कि Miss Frail wanted Ben only because of the property and money so that she can live a lavish life style. So love and marriage are guided by a desire for marriage material gain. अब जो लव और love for love में क्या होता था कि जो मिस फ्रेल थी वो चाहती थी बेन को, वो शादी इसलिए करना चाहती थी कि बेन के जो सारे जो प्रॉपर्टी है वो उसके पास आ जाए, मिस फ्रेल के पास आ जाए, ताकि वो बहुत अयासी कर सके और लेविश लाइफ स्टाइल जी सके, ठीक है। So the love marriage are guided a desire for material gains. ये जो लव और मैरिज जो होता था ना, तो इसमें क्या होता था कि ये केवल ये शादी नहीं करते थे, ठीक है, ये केवल क्या करते थे, प्रॉपर्टी को हथियाने के लिए शादी करने का ढोंग करते थे, ठीक है।
ना ये नेक्स्ट क्या है, also we find the true love between Valentine and Angelica. लेकिन हम इसमें पाते हैं एक सच्चा प्यार जो वैलेंटाइन और एंजेलिका के, एंजेलिका को होता है, ठीक है, ये दोनों को सच्चा प्यार होता है। Here love is for love, not for money. और <clears throat> now next है hero and heroine. The hero and heroine of this comedy are aristocrat by birth. The heroine are rich, charming and witty. जो हीरो और हीरोइन जो होते हैं ना वो एरिस्टोक्रेट होते हैं, कहने का मतलब है वो अमीर होते हैं जन्म से, ठीक है। हीरोइन जो होती है वो रिच होती है, चार्मिंग होती है एंड विटी होती है, good looking, good, good looking होती है, ठीक है, और बहुत ही क्लेवर होती है, ठीक है। और क्या होता है कि Congreve's love for love, Valentine the hero tells his beloved Angelica. अब कांग्रेस के जो love for love में क्या होता है कि जो वैलेंटाइंस है अपने प्रेमिका से कहता है एंजेलिका से कि you are a woman one to whom heaven gave beauty, you are all white when you first are born. तुम औरत हो, ठीक है, तुम औरत हो और तुम्हें भगवान ने ब्यूटी दिए हैं, ठीक है। जब तुम जन्म, तुम जब जन्म लेती हो तुम तभी तक वाइट रहती हो, उसके बाद क्या होता है कि तुम जो है, आ, पवित्र हो जाती हो, ठीक है। तो तुम जब जन्म लेती हो तभी तक तुम जो है पवित्र रहती हो, उसके बाद क्या होता है तुम जो है अपवित्र हो जाती हो। नेक्स्ट है हीरोइन बोलती है, heroine Angelica tells, heroine Angelica tells her lover you would all the rewards, all the rewards of love but few have the constancy to stay. अब एंजल, एंजेलिका जो है अपने लवर से कहती है कि तुम्हें ना प्यार का तोहफा जो है ना तुरंत मिल जाए, ठीक है, तुम्हें, आ, वेट करने की तुम्हें क्षमता नहीं है, तुम, आ, उसके, आ, उसके हाँ का ही इंतज़ार करो उसके लिए, ठीक है। यहाँ पे कहने का मतलब ये है। Now next है कि वो फिर बोलती है कि miracle today is that we find a lover true. आश्चर्यजनक की बात यह है कि मुझे जो है ना, मुझे एक सच्चा प्यार जो है ट्रू लवर मिला है, वैलेंटाइन मिला है, जो कि वो कंसिस्टेंसी है और मेरे, अ, हाँ का, अ, वो वेट कर रहा है, ठीक है। वो किसी और औरत को देखता नहीं है, ना वो कोट करता है, वो केवल मेरे पर वो कॉन्सेंट्रेट है, ठीक है। अब इससे पहले, अ, सेवन पॉइंट से लिखने से पहले एक सिक्स पॉइंट लिखना है, ये लिखना है wits of, uh, the use of wits लिखना है सिक्स पॉइंट में, ठीक है। इसमें क्या देखते हैं, the comedy of manners also creates the, uh, also creates an atmosphere of laughter and entertainment with the use of wits. अब जो है ना विट, जो जो फनी वाली बातें होती हैं, चालक चालाक भरी बातें होती है, उसे क्या होता है comedy of manner में कि जो इन्वायरमेंट होता है ना वो एकदम एकदम जो है आनंद, आनंदमय हो जाता है, ठीक है। जो एटमॉस्फेयर होता है ना वो लाफ्टर का, हंसी का जो है एटमॉस्फेयर जो है एकदम बन जाता है। दैट मीन्स कि हंसी का एक माहौल बन जाता है, ठीक, comedy of manners में। जैसे कि कपिल शर्मा में क्या होता है कि जो कपिल जो होता है वो अपनी अपनी जो क्लेवर भरी बातें होती है, ठीक है, फ़नी वाली बातें जो होती है और जो प्रेजेंट करते हैं वो ऑडियंस को, तो वो जब ऑडियंस जो सुनती है उसे क्या होता है ना कि वो हंस पड़ते हैं। तो यहाँ पे सिमिलरली यही हो रहा है कि जितने भी जो प्ले हैं, जितने भी जो कैरेक्टर्स हैं, जैसे in in the play love for love में the the conservations conversations between Sir Sampson's Miss Forsyth as well as Miss Frail, Scandal, Ben as well as Tattle and Miss Prue is is full of witty dialogues. अब जो इन इन सब के जो कैरेक्टर, इन जब इन सब के जो कॉन्वर्सेशन होते हैं उनमें क्या होता है ना, एक एकदम हंसी वाला एक जो है बातें होती है, जिसे सुनकर क्या होता है ना कि ऑडियंस जो है हंस पड़ती है एकदम एकदम जो जो माहौल जो होता है एकदम खुशनुमा हो जाता है एकदम, ठीक है। Their wits are enough to create humour in their plays, giving a sense of pleasures and laughter to the audience. अब जो उनके विट्स होते हैं, उनके चालाक वाली बातें होती है, ठीक है, फ़नी वाली बातें जो होती है, उनसे ना वो क्या होता है कि एकदम इनफ होता है ऑडियंस को हंसाने के लिए, एकदम sense of pleasure and laughter to the audience. So उसके बाद ये तो हो गया सिक्स पॉइंट, अब लिखना है सेवन पॉइंट लिखना है, ठीक है। कंक्लूजन देना है, love for love is Congreve best play. Well known critic named Edmund Gosse also says that Love for Love is the masterpiece of Congreve, the brilliant, true, pure comedy of manners in English language. अब love फॉर जो है, love for love जो कॉमेडी, ये जो congreve congreve की जो है वो बेस्ट प्ले है एकदम, ठीक है। जो वेल नोन जो आ, बड़े जो राइटर जो पोएट होते हैं, तो उन्होंने कहा है, एडमंड गॉस जो है क्रिटिक जो है वो कहते हैं कि congreve को के जो love for love है उनके प्लेस को कहते हैं कि love for love is the masterpiece of Congreve. Congreve को जो है ना, जो love for love है वो मास्टरपीस है एकदम, ठीक है। द ब्रिलियंट है और प्योर comedy of manners, एकदम पक्का एकदम शुद्ध वाला एकदम कॉमेडी है in English language, in English language, English language में ये है, ठीक है। ये रहा इसका। सो आई होप कि ये नोट्स आपको पसंद आया होगा। And if you really like this video, please like and subscribe to my channel so that you will get uh, and this kind this types of not, not uh, notes. So please support me. Thank you so much.